नमस्कार साथियों, मैं हुलेश कुमार चंद्राकर, 36 गर साहेक शिक्षक फ्रेडरेशन, प्रांतिय प्रवक्ता और जीला अध्यक्ष धम्तरी, जिस प्रकासे राजनान गाउं के अधिकारियों के द्वारा हमारे प्रांता अध्यक्ष मलिश मिस्रा, जिको बीना इस्पष्टी करन मांगे उन पर निलंबन की कारवाई की गई है, और इस तरह की कारवाई कहीं न कहीं ये बताता है, कि अधिकारियों का जो मनमाने रवय्य है, वो बढ़ते जा रहा है, 37 सरकार को भी ये सोचना होगा, कि इतने बड़े संगठन जहां एक लाख नौ हजार सहायक सिक्षकों का नित्रित्व करता, जो आम सिक्षक साथियों के हित की लड़ाई लड़ रहा है, ऐसे पदाधिकारियों का कारियाले में रोज कहीं न कहीं काम होता है, वो अपने एक एक वर्गतीन या सिक्षक कि लड़ाई को लड़ रहा है, उनके पास हजारों समस्याएं आती है, इन सारी समस्याओं को लेकर और अभी जो पदोनती का कारी चल रहा है, उसमें पारदर सिता की मांग उनके द्वारा लगतार की जा रही है, राजनान गाउंचीला में भी ये मांग किया जा रहा है कि जल्द से जल्द प्रमोशन के लिए जो साट आउट किया जाना है, लिस्ट उनको पारदर सिता के साथ में जारी किया जाए, और साथियों को ज्यादा से ज्यादा लाग पदोनती के मामले में होना चाहिए, वो किसी भी संवर्ग से हो, इस तरह की मांगों को लगतार अधि पदाधिकारी इस से हतास होकर संगठन के प्रमुख नेता को टार्गेट कर रहे हैं, और ये सचतितगर सहायक सिक्षक फेडरेशन के पूरे 28 जीला ध्यक्षकों ने एलान किया है कि यदित अत्काल मनिस मिस्रा के उपर दुर्भावना पूर्ण जो निरंबन की कारवाही क की गई है उसको हटाया नहीं जाता तो आने वाले दिनों में हम सभी 28 जीला के पदाधिकारी सबसे पहले राजनान को हमें डेरा डालेंगे और प्रशाशन के इस रवये के खिलाब शंखनाध करेंगे और आवस्यक्ता पड़ी तो आने वाले दिनों में हम एक बड़ा 36 साहयक शिक्षक फेडरेशन के प्रांती अध्यक्ष अधरणी मनिश मिश्राजी जो एक लाख नौँ हजार साहयक शिक्षकों की लड़ाई को नेत्रित्व प्रदान कर रहे हैं आज राजनांगाउं जिला शिक्षा अधिकारी कार्याले से उनके खिलाफ निलंबन का एक आदेश निकाला गया है और इस तरह के आदेश जो निकाला गया है कहीं कहीं दुर्भावना क्यों इसारा कर रही है हम यह मांग करते हैं समस्त 28 जिला अध्यक्षों ने यह मांग किया है कि मनिश मिस्रा के निलंबन की बहाली ततकाल यदि नहीं किया जाता तो हम बहुत जल्द एक बड़ा आंदोरन करने जा रहे हैं जीला ध्यक्षों के द्वारा यह बात कहीं गई है कि किसी भी कर्मचारी को उनके राय जाने बगएर इस पश्टी करन को जाने बगएर आप किसी भी तरह से निलंबन की कारवाहिन नहीं कर सकते प्रांति नेत्रित करता चाहे वो किसी भी संग संगठन से हो कर्मचारी संगठन ऐसा है जिसमें नेत्रित करता के पास हजारों काम होते हैं और उनका एक अधिकार होता है कि बहा कारयाले में जाकर इस पश्टी करन जैसे पदोन्नती की प्रक्रिया चल रही है उसमें पारदरसिता जैसे कामों के लिए या अन्य संगी कारियों के लिए विकार्यालाय जाते हैं किसे भी सिख्छक संगठन की बात हो नेत्रितु करता की जवाब देही होती है कि अपने संगठन के लिए अपने कर्मचारियों के हीद के लिए वो समय समय पर कार्याले जाएं और इस तरह से मनिस मिस्रा के उपर जो निलंबन की कारवाई की गई है ये निश्चित ही प्रशाशन के साथ साथ में सासन को सोचना होगा क्योंकि 37 सरकार भी आम जनता के साथ कर्मचारी संगठनों के साथ में चलने के वादा करते आए हैं और कर्मचारी संगठन यदि नाराज हो गया तो कहीं ने कहीं इसकी भरपाई करपाना दूर दूर तक भी दिखाई नहीं दे रहा है इसलिए मैं भुलेश कुमार चंद्राकर प्रांती प्रवक्ता आम एक-एक सहयब सिक्षक और कर्मचारी संगठनों से निवेदन करता हूं कि इस तरह से किसी भी तरह से कारवाई की जाती है ऐसे अधिकारियों को ततकाल वहां से हटाया जाए और यह हमारी मांग है कि ततक काल निलंबन निरस्त किया जाए धन्यवाद